पति-पत्नी अभय और गीतिका डोगरा कारोबारी हैं। पति पिछले 20 सालों से शिमला में होटल बिजनेस संभाल रहे हैं तो पत्नी कैफे। पर पर्यटक नहीं तो धंधा मंदा है। अभय बताते हैं कि 40 कमरों का होटल इस मौसम में आधे से ज्यादा भरा रहता था, लेकिन अभी लगभग खाली है। कैफे पर पेड़ गिर गया तो स्ट्रक्चर में दरारें हैं तो कैफे खाली है।
खींच खिंचा के कोई तीन साढ़े तीन लाख का तो मिनिमम ऑफ सीजन में कर ही लेते थे महीने में।
महीने में। और अभी?
पर अभी अब क्या बोलूँ मैं, हज़ारों में भी नहीं पहुँच रहे सर, तो बहुत बुरा हाल हो गया हुआ है।
एक्चुअली कैफ़े हमारा बारह तारीख को ये रात को गिरा था पेड़। उसके बाद से दो दिन तो हमने टोटली क्लोज रखा क्योंकि पेड़ को उठाना पड़ा। जो हमारा रेगुलर कम से कम ऑफ सीज़न में भी पंद्रह हज़ार एवरेज हम टच कर रहे थे, तो अभी तो मुश्किल से दो हज़ार तीन हज़ार।
अभी कितना हो सैलानियों से भरी रहने वाली शिमला की सड़कें फिलहाल वीरान हैं। मार टैक्सी वालों पर भी पड़ी है। टैक्सी यूनियन बता रही है कि ड्राइवरों के लिए परिवार चलाना भारी पड़ रहा है। मतलब एक दिन में पहले कितना कमा लेते थे पीक सीजन में और अब कितने पे आ गई?
कई दो हज़ार रुपया। अब दो सौ रुपये पे आ गई।
हिमाचल का सेब कारोबार भी बुरी तरह प्रभावित हुआ है। बेमौसम मार्च अप्रैल से हुई बारिश ने पहले सेब के फूल को नुकसान पहुंचाया, फिर अब जो सेब तैयार हुए हैं उनकी ढुलाई मुश्किल है क्योंकि सड़कें टूटी हैं।
पचहत्तर प्रतिशत फसल जो है अभी हमारी बर्बाद हो गई है। क्षेत्र अभी हमारे हाईवेज नहीं चल रहे हैं दोनों, आपने देखा है जो मुख्य हाईवे है, तो ग्रामीण क्षेत्रों में तो अभी हमारी नब्बे प्रतिशत सड़कें बंद है।
जी।
आज सेब का बागवान इतना चिंतित है कि वो अपनी फसल को किस प्रकार से, जो बहुत बड़ा नुकसान उसको हुआ, तो ये बहुत बड़ा एक आर्थिक संकट हमारे प्रदेश के अंदर आएगा।
पर्यटन और सेब कारोबार हिमाचल की अर्थव्यवस्था की रीढ़ हैं। इनका यहाँ की जीडीपी में योगदान पंद्रह फीसद से ज्यादा है। माना जा रहा है कि इस पूरी त्रासदी में हिमाचल को दस हजार करोड़ रुपए का नुकसान हो चुका है।
कि टूरिज्म हमारा जो जीडीपी में सेवन परसेंट का जो कंट्रीब्यूशन रहता है, जो हमारा जीडीपी है, और एप्पल इंडस्ट्री का भी तकरीबन इतना ही है। ये दो बड़े सेक्टर्स हैं जो हमारे जीडीपी में सबसे बड़ा कंट्रीब्यूट करते हैं और ये दोनों इस बार जो है इफेक्ट हुए हैं बुरी तरह से।
शिमला में ही हर तरफ तबाही का मंजर, दर्द, हताश, निराश और डर के साए में जिंदगी है। पटरी पर लाने की कोशिश तो जारी है, पर आम जन से लेकर आफत की बारिश ने सरकार तक के लिए फिलहाल मुश्किलें खड़ी कर दी हैं। जैसे परिवार की कमाई घर में खुशहाली लाती है, ठीक वैसे ही अर्थव्यवस्था वो अहम कड़ी है जिसके दम पर सरकार चलती है, इलाके का विकास होता है। पर फिलहाल विनाश से उबरने, संभलने को लेकर पूरी कवायद चल रही है। Himachal Pradesh के शिमला से अपने सहयोगी वीडी शर्मा और कैमरा पर्सन सुधीश कुमार राम के साथ परिमल कुमार, NDTV India.